आज हम बात करेंगे complimentary feeding या weaning क्या है, इसको कब शुरू करना है और आपने अपने बच्चे को क्या देना है। पेरेंट्स छह महीने के होने पे जब आप अपने बच्चे को माँ के दूध या फार्मूला फीड के अलावा सॉलिड फूड इंट्रोड्यूस और पानी इंट्रोड्यूस करते हैं, उसी को complimentary feeding और weaning कहते हैं। पेरेंट्स आपने अपने बच्चे को small frequent energy dense food देना है। एनर्जी डेंस बनाने के लिए आपने जो भी प्रिपरेशन आप बच्चे के लिए बनाएंगे उसमें घी या ऑयल डालेंगे। से आठ महीने के बच्चे को आप ब्लेंडेड और प्यूरे फॉर्म देंगे और ऐसा फूड देंगे जिसकी ड्रिपिंग कंसिस्टेंसी हो। इसमें आप सीजनल फ्रूट्स की प्यूरी दे सकते हैं, कर्ड दे सकते हैं, कर्ड और बॉइल्ड पोटैटो दे सकते हैं, बॉइल्ड पोटैटो दे सकते हैं, खिचड़ी दे सकते हैं, सूजी की खीर दे सकते हैं, ब्लेंडेड बॉइल्ड दाल, रोस्टेड मखाना का जो पाउडर रहता है उसमें दूध मिला के दे सकते हैं, और पंपकिन की प्यूरी दे सकते हैं। भी दालें या सीरियल्स रहते हैं उनको जर्मिनेट करके ड्राई करके उसका पाउडर फॉर्म आप यूज कर सकते हैं। आठ महीने के बाद आपने बच्चे को टेक्सचर्ड फूड इंट्रोड्यूस करना है जिसमें आप मैश फूड देंगे और फिंगर फूड भी इंट्रोड्यूस करेंगे। से ग्यारह महीने में सेमी सॉलिड फूड, एक साल के होने तक बच्चा वही सब खा सके जो आप खाते हैं। महीने के बाद आप अपने बच्चे को रोस्टेड ड्राई फ्रूट पाउडर भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि ये weaning food जो है वो हमने बच्चे को कितनी बारी और कितना कितना देना है।